जड़ा हून दा विशा है साड़ा व्याख्या पर ना लियां दा इस विशा नू रखन दा थोड़ा मतलब एसी के जदू असी अथू वारवार बेंती कर देयां के गुरुगन सहब दू देविद मीनिंग्स पढ़िये और उसनू फिर समझिये और हर कौम अपने दार में ग्रंदा परचार करना चांद दिया है और उदे बदोलती वद्दी फुल दिया है इससे करके असी गुरुमत कालेज विच इस पस जोर कुछ ज्यादा दे रहे हैं परचारक दा धरम उन्दा खलकत नू समझाए मासेज नू समझाए तो गुर्मत कालेज दिये असी एक ड्यूटी समझ दे आँ के असी गुरुगरंस सहब दी जड़ी फिलोसफी है गुरुगरंस सहब दा मेसेज है काल भी डाक्टर साब ने डाक्टर परम वीर सिंग जी ने गाल कर दे कर दे बैटर डरसल दी गाल कीती सी मैं पहले दिन भी ये गाल कीती सी के ओ पच्छमी जड़े विद्वान ने ओ एक एन देने जदों गुरुगरंस सहब पढ़ देने ओ एक एन देने के ओ बलके हरान उन देने के इतनी बड़ी फिलोस्फी वाला जड़ा स्क्रिप्चर है ओ दुनिया तो अंजान क्यों है और इसनों कल डाक्टर साब ने ताम कहता है वह ये जड़े इसनों मनन वाले ने ने कस्टोडियन ने नों जफ़ा पागे बैठे ने और इस सच है कि असी गुरुगन सहब दी गाल जेडिया है पूरे विशवता किया लोगां तक नहीं पहुंचाई मैं सच जानना यकीन मनना मैं उस दिन भी ये गाल कई सी कि किन्नी विडंबने है कि एक मुसल्मान बच्ची पंजाबी ओनर्स करके पंजाबी एम्मे कार रह है उनने अपना कैरियर ही पंजाबी बना लाए और साधे सिक बच्चेया नूँ पंजाबी एक मुसल्मान बच्ची एथे सिखा रही होगे तो बड़ी वर कई वरी अंदरों गिल्टी हुं दिया है हीन भामना आं दिया कि कितना जीब जीब लग दा है कि असी अपने बच् साधी माँ भाशा है बैराल असी अपने आज विशेवल आईए इस विशे नाल व्याख्या प्रनालिया नाल विए एक आल जरूर जुड़ दी है कि यह बच्चेया नूँ पंजाबी नहीं आएगी ताँ फिर गुरुगरं सहीब या गुरुबानी के में पढ़नगे और य लेकिन अपनी मात भाशा दे विच जो समझ वाली गाल है ओ हिंदी दा गुटका पढ़के नहीं आंदा एवन प्रनाउंसेशन विच भी बड़ा फ़र करेंदा है तो संसार भारवेच जड़ा है गुरुगरं सहीब दे अधियंते व्याख्या दा कारग काफी दिल सा स्वी नल दा विच जड़ा होन बने है आज कल खास करके गुरु साहब तो ही गुरु साहब दे टाइम तो ही गुरुबानी दा पाठ और इस दिया व्याख्यावा रिवाईती तरिके नल कीतिया जान दिया नहीं ने उन इसनों प्राबलम में है के समय अनुसार भाशा दा सुरू लेंगोई दा जड़ा सुरूप है या शब्दा दा सुरूप है या बदल दा रेंद है और पिछलियां भाशावा जडियां ने पाइंच सो साल पहले दियां या चार सो साल पहले दियां बढ़ियां आज ओपरियां ओपरियां जियां लग दियां ने आज कल साथे बचे है तो समय अनुसार असजी अपने गुरुगराणस्हेह था इंट्रपटेशन यवय रूधा समय अनुसार नहीं करांगे, तहाANS से बहुत सत्ए रहा जा जैट है। और अलेडी हाम ही वैसे, तो इसलेगी सानु गुरुगर्ण सहीब दी जैडी भाषया है, मनना, अब समझना चाहिए, कि ए जड़ा दुनियावी पहले हिनू समझना जरूरत है गुरुगर्ण सहीब दी भाषया दी जैडी भाषया है, एक शेश समय तक, या विशेश थान नल जुड़ी होई नहीं है और बाबा फृरीद तो लेके नोमी सेंचरी बाबा फृरीद तो लेके नोमे पाशा तक दे लम्मे समय तक फैली बशावाई दे वेचने तो इसलिए क्योंकि ये गुरुगरण सहब काव रूप पिचे इसनों समय न थोड़ा ज़रूर होंदा पर वयाक्यावश जड़ी आने वयाक्या पर ना लियां जरी एग इस समय समय होंदी समय से रहोंदी है नहीं कर देना वैसे दा गुर्फ गरांसभी जी सिंग जी इस विशे नूं करनगे मैं डक्सुमेल सिंग नूं बेंति करदा क्यों हाग जी हाजर संगत दा मैं इते स्वागत करता हैं और अपनी गाल शुरू करनतों पहला कुछ मुडलियां गलां अपां इरे बारे करके देखते हैं के व्याख्याकारी तो पहला मूल रचना और उकिस हद तक तो आड़ी व्याख्या दे विच निब दी है केड़े पसार दे उत्ते असी ज्यादा फोकस कर जानने है केडियां चीजां दे उत्ते साड़ा फोकस कंपेरेटिवली काट जां वद रह जानना है केड़ दा ये मतलब है के हरे एक व्याख्या एक इंटर्प्रेटेशन होंदी है ओ व्याख्या दा अंग्रेजी जा कहना होवे ता एक्स्प्लेनेशन इंटर्प्रेशन हरे एक एक्स्प्लेनेशन वैसे आपने आप दे वेच एक इंटर्प्रेशन भी होंदी है कोई भी व्याक्या इस तरहादे नाल नहीं हुंदी के उस डेविच्चों उस दौर जिस दौर देवच पंदर्मी सदी 6 मीं सदी देवच लिखी गई रचना दी 2021 सदी देवच दीजिडी व्याक्या है तो उदेवच इना 500 साला अंदा शफर साने अज देदोर दे हालाथ क्योंकि जेते असी पुरानी शर्दा वस ही व्याख्या करनी है तो होई होई है उन्हानों ही पढ़ लेना चाहिए उदे वेच कोई नमिया चीजां जोड सकीए कर सकना चाहिए पर हरे एक दौर अपने दरपेश सवालां दे मताबिक हर वार तर्म ग्रांथ नू नवे सरियों पढ़ दा एस करके एक चैलेंज एक चुनोती हरेक व्याख्याकार दे समने है हरेक इंटरप्रेटर दे समने है कि ओक किस हद तक अपने दौर दे सवालां नू अपने दौर दे चिंतन नू मूल रचना और इस संदर्बदे विच गुरु गरंद सहब दे अपने आकार प्रसार और रचना कारी दी अपनी अंदरली व्योंत बंदी दे नाल किस तरह दे नाल नया करदा है ओ नया किस हद तक हुंदा है किस हद तक निबदा है केडियां चीजां अंसुलजियां रह जांदियां ने केड़े मसले होर कोई दिशा लह जांदे ने इन आदे विच्चों ही फिर नमे सवाल पैदा हुंदे ने ओस टीके दे उत्ते भी टिपनी शुरू हुंदी है इसे करके अजकल असी जोनों इस शब्दां दा इस्तमाल कर है तुसी अपनी हर रोज दी पाशा दे विच दिखो के अपने एक शब्द अखीद है गौर नहीं आपकर दे टीका टिपनी बहुत हुंदी है जी होते कि यह कोई बंदेन ने ते हरेगल दे उते ही टीका टिपनी करना लग जान दे सवाल पुछ रहे हैं आसे असी गुंजल नू खोलन दे लई कोई रा लब रहे हैं एक सवाल पा रहे हैं तर्म ग्रंथ नू यहां हो दे किसे व्याख्या कार नू इस गल्दाजी की जवाब दिने हो मेरे दौर दे विच मैंनू रचना इस्तरा दे नाल समझ आ रही है तु किसे वी समाज दी या सब्याचार दी प्रोडता दी निशानी होंदा है इस लिहाज दे नाल इना सारियां गल्लानू मैं चावना भी एक कुछ जड़े बुन्यादी नुकते ने के अख्या ते इत्थो तक जानदा है के अनुवाद यां व्याख्या यां ओधी पेशकारी ते ओदों ही शुरू हो जानदी है जोड़ों कोई रचनाकार अपने मन दे विच दिमाग दे विच ख्याल दे विच एक कोई अब्स्ट्रैक्ट चीज सोचदा है जेड़ा वल्वला उत्थे यहुंदा है वो जेड़ा साधे लेई एक आकार प्रकार हल्का फुल्का ग्रैन करदा है शब्द दा जम्हा पैंदा है साधे अपने गले दे अंदर जबान रही जो दों बाहर निकल दा है जुरूरी नहीं है कि ओही ख्याल है जिड़ा दिमाग दे विच आया सी अनुवाद ते उत्थे भी आ जानता है एक रचनाकार खुद ही अपनी गल्दे नाल उन्हों एक अनुवाद दे तौर्टे ही पेश कर रहे है ट्रांसलेशन दा बुन्यादी नुकता एक लिहाज दे नाल ते एथो ही शुरू हो जानदा है हरे एक रचनाकार जो अब्स्ट्रैक्ट लेवल दे विचों ने सोचया है उन्हों सुमूरत लेवल दे उत्थे तोहड़े समने पेश करन दे विच मेर बाने को आदे लगात एक व्याख्या यहां उदी एक अनुवाद दी प्रोसेस ते उत्थे ही शुरू हो जानदी है उस्तों बाद जेड़ा स्रोता यहां जेड़ा पाठक है उन्हें उस शब्द नूँ उन्हें उस वाक नूँ उस पूरी रचना नूँ कि मैं समझे है केड़ी चीज दे उत्थे उत्थे इस गल दे उत्थे ज्यादा है मैं दरसल आहां गल कैन दे लही लिखेया है पर इस गल दी पूरी संभावना है के ओ स्रोते नूँ यहां पाठक नूँ ओ दो लाइना इंपॉर्टेंट ना लगन उदा जोर किसे होर गल ते होवे ओरी गल नूँ कोई होर गल छू जाए गुरु साब दे विले गुरु गुबिन संग जी दे विले उनना नूँ शिकायत कीती उनना दे सिखाने के एक मलवई सिख्ख है जमें डॉक्टर पर्मवीर संग मलवई ने के जेडा पूरी बाणी दा पाठी नहीं कर रहा ओ ते गल नहीं पूरी कर रहा ते उनू मलवे वाले ना थोड़े जे इस पास्यों अख़ड जे मनने जान दे विचारे बहुते स्याने नहीं मनने जान दे मैं भी मालवे तो ही है मैं इस करके इस गलनों होर हकनाल कैसा हकना मैं कले सारे जने डॉक्टर परमवीर वाली वेखन लाग गए ते उदे वेचेटरों गुरु साब नहीं बुलाया उस सिखनू ओ कहना जी गल्ले है बही मैंनू एक तोक ने मेरे अंदर कार कार लिया जिन प्रेम कियो तिन ही प्रभ पायो मेरे लिए न ए यही पाट है मैं हजे इत्व ही है मैं यह समझ दा है गुरु साब खुशुंदे है गुरु साब दे वेचे गल बहुत है वो इस किसम दिया गल्लानों बहुत पसंद करते कोई बंदा है जड़ा जूज रहा किसे तुक किसे पंग्ती देनार, मथा मार रहे है, दुब्या होया ओदे बेच, इस करके एक उस सिख ने अपनी व्याख्या किती है, अपनी देशी व्याख्या होने किती है, कि जिन प्रेम कियो तिन ही प्रभ पायो, मिरे ले जिगर गुर्बाणी जाजा सिखी दी गल्बात मैं किस हद ता कि साड दे एक अपना अर्थ बोथ ओदे विशालतर अर्थाँ दे नाण अपना सबंद बनाऊंदा है, पूर बनाऊंदा है किस तरह दे नाण अपने अंडर होर चीजा नूँ सुमादा जान दा है प्रमानिकता इस गल्दे उत्ते भी निर्पर कर दी है जो दो असी व्याख्या प्रणालियां दी गल्द कर दे है ता असी प्रणाली दा अर्थ लई दा है methodology एक तरीका व्याख्या नू प्रमानिक लेवल दे उत्ते इस्टेबलिश करन दे लई प्रणाली के इस प्रणाली दे विच अर्थां दियां इना पर्थां दे उत्ते असी ज्यादा जोर दिनने है यहां मन दा अर्थ ए हुंदा है पाशादे विच मन शब्द दे आहा पद अर्थ देते हुए ने इसनू इस दा मतलब असी मन दा मतलब पैर नहीं ले सकते के जी मेरा मन करता है असी इस शब्द दी किसे भी शब्द दी व्याख्या इन्नी वी सुत अंतर नहीं हुंदी कि ओ ओदे मूल पावदे नाली बिसीकली उसनू यह उत्थों डिस्प्लेस कर दे मतलब मैं यह कहना जो मैं यह कह रहे हैं कि असी सारी व्याख्या कर दे हैं तो मैं ओदे विच यह भी गल कह रहे हैं कि प्रनालिया व्याख्या दी एक किसम दी प्रमानकता दे लई जेड़ा मेथर्ड अपनाउंदियां ने उसनू अपना एक किसम दी व्याख्या प्रनालिया आखीता है डॉक्टर तारंद सिंग हुना दी किताब बड़ी इंपोर्टन किताब है गुर्बानी दियां व्याख्या प्रणालियां उदे विच उन्ना ने अठ किसम दियां गुर्बानी दियां व्याख्या प्रणालियां दा जिक्र कीता है उन्हा दी गिंटी दे मुताबक ए अठने मेरा यह लगदाए कि इदे विच असी नमे विचारतारामा दे मुताबक नमे अकादमिक डिसिप्लेंस दे मुताबक असी यह दे विछ होर वी गला, ओर वी चीजा इनना दे विच प्रनालियां दे तोर दे उत्ते असी ले आ सकते हैं जसे तरह के सारे इस पास से अज काले कम चल रहे है नरीवादी चंतन दा के कुरान दी नरीवादी व्याख्या की हो सकती है, पवितर कुरान दी Bible दे वेच जबरदस डिबेट है कि नारी वादी व्याख्या इदी किस किसम दी संबब है किस किसम दी जेड़े marginalized sections ने हाशिया दे विच जेड़े गए होई सेक्षिवें दलित एक प्रनाली है कि ओ आपने दे लही इस किसम दी किस किसम दी reading तियार कर दी है प्रनाली चल दी है post-modernism दी उत्तरा दुनिक्ता वादी इसनू किस तरह दे नार इना चीजां दे समावेश लेके जान दे ने पंजाबी दे विच मार्क्स वादिया ने भी कुरुग्रान साहब दी व्याख्या दे उत्ते बढ़िया गंभीर चीजां सामने ले आ दिया ने प्रोफेसर किशन सेंग एक बहुत ही बड़ा ना ने जेड़े के एस किसम दी एक थियालोजी नू लिबरेशन थियालोजी नू खड़ा कर दे बाइबल दे विच खुद वेटिकन टू असी उसनू कुन्वेंशन नू अखीदा है जिस दे विच के लातीनी अमरीका दे पाद्रियां ने लीड कीता उस दी एक प्रो पीपल व्याक्या उसनू वसी लिबरेशन थियॉलोजी उत्हों ना ओं दा कैसी थियॉलोजी एक ऐसा तर्म विद्या ग्रंत दा एक ऐस्या तर्जमा या व्याक्या जेडिका लोकान दी इस लोक दे विच मुक्ती दे होर पसारां दे नाल भी स हांज बना सकते हैं इसलिए हास दे नाल मैं बुन्यादी दौर दे उत्ते डॉक्टर कारण सिंग हुना दियां जिडियां अठ विदियां दे उन्दा ने गल कीती है ज्यादा जोर अपना उन्ना तहीं रहेगा उन्ना दे बारे बहुत संखेप दे वेचापन कुछ गलां करा दे ने बहुत विशाल सब्जेक्ट है मैं अरे बारे कुछ मुड्लियंग लाइं करांगा सब तों बड़ा का मेरे उत्ते पंतालीस अफयान दा लेख बड़ा वदिया डॉक्टर परमवीर होना दा आप लिखया होया है अगली गल एदे विच ए है कि कि सिद्धा अर्थ टीका असी क्यों कर दे है कि किसे भी वाक दे अर्था नू स्पष्ट करन दे लई जेडी विदावर्थी जन्दी है उसनू असी टीका अखी दे विच अगला दौर या अगला पड़ा व्याक्या दा होंदा है व्याक्या सदारन पदर दी भी हो सकती है सिदान तक पदर दी भी हो सकती है दो ओदे अपनी सहूलत दे ले आपां ओदे दो जुट बना सकते हैं तीके दे विच कठन पदा दी व्याक्या होंदी है एदा सरल होना संखेपता सार्थकता इना चीजां दे उत्ते एदा फोकस और एहे टिपणियां सहत भी कि इस गल्द दा मतलब एह है किसे भी रचना नूँ गूड रचना नूँ उदे पद अर्थ देके येड़े कठिन पद ने उनना दा अर्थ देके नाड अपनी गल्द नूँ अगे तुरे आ जान दा उन्हों असी टिपणि भी कह लेने है अगल कि एक फॉर्म होंदी है व्याख्या दी जिन्हों असी भाष संस्कृत दी रूट तों है शब्द होंदा भाष इंट्रप्रटेशन दी लेबल दी उते भी यह होंदा है और बहुत बड़ा एक पूरे सो नहीं हजार सालां दा सफर है जिड़ा पहले हजार साल ने सन वन टों लेके तो लेके टे 1,000 एडी तक हिंदुस्तान दे विच ए भाष दा समय है जोनों के लगातार परवाणा दे उत्ते वेदां दे उत्ते और इसकिसम्ते जडे होर महान पुरातन ग्रंथ ने हिंदू तर्म दे उनना दे लगातार भाष दे मतान दे विच बैठके 2000 सन तक दा जड़ा समा यहां खास तो और ते 1800 तक दा ए बड़ा creative समा भी है कि नमियां चीजां दी interpretation पुराणियां नू छड़ की चीजां सामने भी हों दी है पर भाष दा एक किसम दी सिदान तक व्याख्या हों दी है हे तर्जमा होंदा है बहुत जबरदस और एदे विच अपने दौर दे सवाला नू जिसनों अपने दौर दे सवाला दे लएं आसी एक लफ्स कहने हैं दृष्टि कौन नजरिय एही होंदा तो तुसी मूल रचना दे व्याख्या दे वलवद देओं और अपने समय दे मताबक उना सिदानतां दी रोशनी दे विच उसनों अगे प्रकाशत कर देओं इस दी पाशा या इस दी विधी कठिन हुंदी है गंभीर हुंदी है और खासी गहराई दे विच इस दे विच कम कीता जाना है एक होरे दी फार्म हुंदी या व्याख्या दी वृत्ती वृत्ती दा मतलब वृत्त तो आउंदा है स्फियर नूँ अख देई दा के एक शब्द दा अर्थ इस किसम दा होवे जिस दे विच के होर कई अर्थां दी संबावना पई होवे ओ कोई सर्ल व्याख्या नहीं विच एक चीज हुंदी है के तुसीं गूड या सूत्रिक शैली दे विच जिमें हरिंदरपाल जी ने जिक्र कीता के क्योंके एहे काव दी फॉर्म दे विच्चा सारी बानी ता एस दी व्याख्या विस्थार मंग दी है एक चीज दा कंसेप्च्यूल अर्था नू समझाओंडे लई सानू लगातार एक विस्थार जणा पेंदा है और फिर उसनू असी समेट के अगे जानने है अगले एक चीज होर हुंदी है जिस दे लई पर्मार्थ शब्द दा भी इस्तमाल कीता जानदा है पर्म अर्थ पर्मार्थ दा पर्म अर्थ ए उदी संदी भी छेदो दा ए बनदा है पर्मार्थ रचना दे अपने अनुशासन नूँ ओमें नहीं लेंदी जिमें टीका लेंदा है टीका एक सरल किसमदी व्याख्या हुंदी या एक सरल एदे होर सब्लाइम अर्थाने बाल जा रहे हैं जिदे विच के वडेरे पदर दे उत्ते चीजां एकठियां हों दियाने और एक खास तोर दे उत्ते एदा असर होंदा है अदे आत्मक सिदानतां दी सपश्टता दे लई एक कुछ फॉर्म्ज ने तीका कारी दियां या व्याख्या पद दियां जो दो वसी गुर्बानी दी प्रंपरा दे वेचाउने हैं गुर्बानी दी व्याख्या प्रंणालियां या इस प्रंपरा दे वेचाउने हैं एक गल्दे उते गौर करन दी लोड़ा है के गुर्बानी खुद रिंदरपाल जी ने आख है के बाबा फ्रीद होना दी बाणी दे दौरतों लेके और गुरु तेग बहादर सहब दी बाणी जोदों एड़े विच कंपाइल किती जान दी है ये बहुत लंबा सफर है कटो कट 400 साल 500 साल दा सफरे दा अपना है बाबा फ्रीद दे जे दौरनों से गिनिये ते गुरु तेग बहादर सहब तक आईए ता इन्ना समा ये बन जान दा है एक अल क्योंके के घिक्षार दे विच भी डॉक्टर पर्मभीर कर चुके ने अप अम्हीं समझ दे हैं कि गुरु बाणी या गुरु गरुन साहब दे विच जेड़ी अपना एक अनुशासन है कि ओदी संकलन ते ओदी संपाधना दे विच येडी मिनत होई है कि किस किसम दे पावर्थ दे लई, रागा दे नाल, किस किसम दी बाणी दे लई, पहला गुरुँआं दी बाणी, फिर पग्तां दी बाणी और उस लिहाज दे नाल एक दरजा बंदी दे विच ओछ चीज या होते एडिटिंग कोई असान चीज नहीं होंती है और असी यह भी देख रहे हैं कि बहुत सारी यह थावांदे उत्ते जे बाबा फरीद जी ने शलोक लिखे ने दो सत्रां दे तो उन्हानों एक्स्प्लेइन कर दे हुए कई शब्द लिखे गए ने गुरुवां दे बल अफरीद गल केंदे ने के एक किसम दा मनुख इस तर्थी दे उत्ते आया है ते जे उन्हें ओधनाड अपने दुख लेके आया है यह तुसी चंगे कम नहीं करोंगे ता सजा बहुत ज्यादा है सजा दे उत्ते बहुत जोरा होना दा और गुरु साब गुरु अर्जिन इ उत्ते गल केंदे ने के यह तर्थी पूम रंगावली है यह रंगली तर्थी है इथे भी बड़ा कुछ है यह कोई इन्नाई डेजुलेट था नहीं है जिन्हीं के बाबा फ्रीद हुना ने अपने विचार प्रबंद दे विचोंदा नों लग दी है एक किसम दी एक्स्प मोडी ने इस सिखपंथ दे उननने जिस किसम डा डायालॉग यह सूफियां दे नाड उनना दी गल चल रही है तो बहुत गंभीर गल चल रही है सिद्धा दे नाल चल रही है तो एक बहुत ज्यादा फलसफे दे विच ओट प्रोट सिद गोश्ट मिल दी है हो रहां एह जि आमचकों के लिखा जा रहे है मैं कहना यह चाहूना है कि इनना सिदान तक पदा दी एक एक गुंजल नों खोले भी है बाद दे विच परवर्ती गुरु साहबान ने गुरु अमर्दास जी ने गुरु अर्जुन देव जी ने और सबतों ज्यादा जिसनों गुर्बानी बंद पे दानूं जिथे ओं मुंदे होए ने उनना नों खोलन दा एक विदी दस्ती है यह उनना ने एक्स्प्लेइन कीता है इदे विच एक गुरु नानक साहब दी मैं इजी विसार चेस करके नहीं जान दा कि आपका कल दी मेरी गलबात नों जे थोड़े जेंच होए कि किस तरह दे नाल कंसेप्चियो लेवल दे उत्ते गुरु नानक देव जी दी किती गलबात गुरु गुबिन सिंग जी तक जाके के में ट्रांसफॉर्म हों दी है पर मूल पावतों ठिर्क दी नहीं उन्हों अपने दौर दे विच के में इंटर्प्रेट भी के में कर दी ह एस लिहाज दे नाल एस नू असी डॉक्टर तारं सिंग दे मुताबक सहज परनाली अखीदा है सहज पाव दे नल काव दे ही विच, उसे ही विचार तारक प्रंपरा दे विच गृुव सहबान दे आपने थापे होए उत्रा दिकारी, गृु सहबान लग म cassette एक व्याख्या बिशलेशन दे विच पह होए हैं अपने दौर दे मताबक हो गुरु नानक दे उना कोड़ नू खोल के दसरे ने समझा रहे ने उनू नमे लेवल दे उते समने ले आ रहे ने इदा ना सहज प्रनाली असी अंक्या है और सारे दी सारी गुर्बानी नू나ू सहज प्रनाली दे विकास दे तोर दे उते ले आ जा सकता। गुरु ग्रन्द साहब अपने आप दे विच व्यक्या भी है, गुरु नानक देव जी दे उन्ना मूल सिदान्तां दी गल करन दी। इस तों बाद जिक्र रहुंदा है कि जिस दा ना आसी लई दा प्रनाली दा पाई प्रनाली, पाई प्रनाली उदा ना हैं जी। और इस प्रनाली दे प्रबुद पुर्क, फाउंडर, पाई गुर्दास मनने जान दे। ए ओ सजण ने बाबा बुड़ा जी नू भी तुसी ले सकते हैं क्योंकि जेडे बंदे ओ समय कथा कर दे सन। गुरु सहबान दे हजूरी सिक्सन। लंबे समय तो उन्ना प्रमप्रावानों अंदर ग्रैन कीता होया सी। पद्वी गुरु दी नहीं सी। उते गुरु प्रमप्राते अलागी चली रही सी नाड। अन्ना दे सब तो निश्ठावान गुड़े सिखां दी जमात है। बाबा बुड़ा जी दा सतकार ते गुरु परवार दे विच भी बहुत ज्यादा है। तो य। पाई गुर्दास जी दा भी है। देखनवाली गल्य है के पाई गुर्दास खास्त तौरते एस ते विच केडिया नमियां कलना लेके आउंडे। पंजमें गुरु नू पत्शाही मिल्न वेले उन्ना दी शहादत होन तक और उन्ना दी शहादत तौं बाद वी गुरु हर्गुबिन साहब तक पाई गुर्दास जी दा लिखनकाल।